हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का आज के इस कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। आज का ये कार्यक्रम एक कार्यशाला है जिसमें हम कुछ प्रश्नों का उत्तर उस पर चर्चा करते हैं। हमने पहले ही कक्षा के लिए एक प्रश्नोत्तरी, अंग्रेजी में जिसे क्विज कहते हैं, online Quiz, वो कक्षा के लिए प्रेषित किया है और कक्षा ने उसके ऊपर अपने उत्तर दिए हैं। तो आज की इस कक्षा में हम उसी प्रश्नोत्तरी पर जो भी प्रश्न हैं, बहुविकल्पीय मल्टीपल चॉइस प्रश्न हैं, उन पर आज हम अपनी चर्चा करेंगे। और प्रश्नोत्तरी के अलावा एक श्लोक को याद भी करने का प्रयास करेंगे और अंत में गीता का एक व्यावहारिक प्रयोग, उस बात पर भी हम अंत में एक बार चर्चा करेंगे। एक विषय आज लेंगे, माधव सेवा और मानव सेवा। तो ये जो कार्यशाला है ये अध्याय 9 और 10 पर आधारित है। अध्याय 9 में पहले 10 श्लोकों पर हम चर्चा पिछली कार्यशाला में कर चुके हैं, तो ये 10वें से लेकर 34वें श्लोक तक अध्याय 9 के इसमें रहेंगे और पूरा अध्याय 10 हमने आ, कोशिश की है, प्रयास किया है कि सभी प्रश्न उसमें आ जाएं। आज की हमारी ये 64वीं कक्षा है। कक्षा का आरंभ हर बार की तरह मंगलाचरण प्रार्थनाओं से करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानंजनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
चलिए, कक्षा में आरंभ में ही हम प्रश्नोत्तरी से अपना कार्यक्रम शुरू करेंगे और अध्याय नौ और अध्याय दस पर ये प्रश्न आधारित हैं। पहला प्रश्न जो हमने पूछा था वो आपका नाम और आपका रहने का स्थान, तो हम दूसरे प्रश्न से यहाँ पर अपनी चर्चा आरंभ करेंगे। तो मैं आग्रह करूँगा कि कक्षा में जो भी हमारे भक्तगण हैं वो उत्तर देने से पहले एक बार अपना हाथ, आपका जो इलेक्ट्रॉनिक हाथ है, जो Zoom में एक इलेक्ट्रॉनिक हाथ दिखाया जाता है, तो उस इलेक्ट्रॉनिक हाथ को आप अपना खड़ा करें और उसके बाद फिर हम अलग-अलग लोगों से आग्रह करेंगे कि वो अपना उत्तर बताएँ और कोशिश करेंगे कि एक दो ही उत्तर हम लें लोगों से, ताकि हम समय ज़्यादा अधिक ना लगाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा आज चर्चा पूरी कर सकें। तो पहला, दूसरा प्रश्न इस क्विज का इस प्रकार है, परमेश्वर की डैश के बिना प्रकृति कुछ भी नहीं कर सकती है। और इसके विकल्प थे सहायता, अध्यक्षता, दूरदर्शिता और समता। तो सही उत्तर के लिए आप हाथ खड़ा करें। हाँ निर्मला माता जी, आप बताना चाहती हैं?
अध्यक्षता बी आएगा।
हाँ माता जी, अध्यक्षता। और कोई भक्त प्रश्न का उत्तर देना चाहेंगे? इसके अलावा किसी ने और प्रश्न का कोई उत्तर लिखा है? चलिए, और कोई उत्तर नहीं आ रहा है तो हम निर्मला माता जी का उत्तर चेक करते हैं एक बार। सही उत्तर है अध्यक्षता। बिल्कुल ठीक है माता जी आपका उत्तर। और ये नौवें अध्याय का दसवां श्लोक था जिसमें भगवान कहते हैं, मयध्यक्षेण प्रकृति ही सूयते सचराचरम हेतु नानेन कौन्तेय जगत विपरिवर्तते।
Thank you.
<clears throat> तो यहाँ पर भगवान ने ये बताने का प्रयास किया है कि जो प्रकृति होती है वो भगवान की अध्यक्षता के अंतर्गत काम करती है और प्रकृति जो है वो भगवान की ही एक शक्ति है और भगवान जैसे जैसे उस प्रकृति को आदेश देते हैं प्रकृति उसी के अनुसार यहाँ पर कार्य करती है। तो यहाँ भगवान अपनी यहाँ इस बात को इसलिए बता रहे हैं क्योंकि यहाँ भगवान सबसे पहले इस बात को स्थापित करते हैं इस अध्याय में कि कैसे सब कुछ भगवान के निर्देशन में चलता है। तो इस बात की जब हमें आ, हमारा भाव दृढ़ होता है तो हमें भगवान के प्रति भक्ति का भाव हमारे अंदर सुदृढ़ होता है। इसलिए भगवान यहाँ ये इन श्लोकों की व्याख्या कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, श्री कृष्ण का शरीर। देखें क्या प्रश्न है। अवतरित होने पर यद्यपि श्री कृष्ण सामान्य मनुष्य की भांति कर्म करते हैं, किंतु उनका शरीर डैश सच्चिदानंद विग्रह रूप है, पाँच तत्वों का बना हुआ है, मायावी है, महान पुरुषों के शरीरों के समान है।
तो कौन इसका उत्तर देना चाहेंगे? हाँ चलिए इस बार हम उत्तर पूछते हैं अशोक शर्मा जी से। यस प्रभु जी बताइए, अनम्यूट करके बताइए।
सच्चिदानंद विग्रह रूप है प्रभु।
हाँ, आपका उत्तर एकदम बढ़िया है प्रभु जी। सच्चिदानंद विग्रह रूप है। बाकी के जो तीन विकल्प हैं, क्या आप उन पे भी प्रकाश डाल सकते हैं कि वो सही क्यों नहीं है? उनमें और, उनमें और पहले विकल्प में क्या अंतर है?
एक तो यह है कि पाँच तत्व सिर्फ़ मनुष्यों के लिए होते हैं।
बहुत अच्छी बात है, बहुत सुंदर। हाँ जी,
दूसरा मायावी तो प्रभु मायावी नहीं हो सकते।
मायावी नहीं हो सकते। माया तो भगवान की दासी है, माया तो है ना, भगवान मायावी कैसे हो सकते हैं?
जी जी।
चलिए, और
जी और महान महान पुरुषों के शरीर के समान भगवान महापुरुष नहीं है भगवान तो भगवान है।
भगवान तो भगवान है। आपने एकदम बहुत अच्छे उत्तर दिए, मुझे आपके उत्तर सुन के बड़ी प्रसन्नता हुई। जो सही उत्तर है, जो सही उत्तर है वो सुन के तो प्रसन्नता हुई, लेकिन जो तीन जो विकल्प गलत हैं उनका जो आपने व्याख्या करी वो बड़ी सटीक करी, बहुत अच्छी, बहुत सुंदर।
धन्यवाद प्रभु। जी सर। धन्यवाद प्रभु।
तो बहुत अच्छा उत्तर दिया प्रभु जी ने। आ, तो यहाँ सही उत्तर है सच्चिदानंद विग्रह रूप है भगवान का शरीर। तो ये जो श्लोक है ग्यारहवां श्लोक, यहाँ पर प्रभुपाद जी ने एक बड़ी अच्छी लंबी चौड़ी व्याख्या अपने तात्पर्य के माध्यम से यहाँ दी है। यहाँ इसी बात को उन्होंने समझाया है कि कई लोग ऐसे होते हैं जो भगवान को साधारण मनुष्य की भांति मानते हैं या बहुत महान पुरुष के समान एक बार मान लेते हैं। तो ये दोनों ही जो व्याख्याएँ हैं वो बिल्कुल गलत हैं। और इसी बात का खंडन यहाँ भगवान भी कहते हैं, वो कहते हैं अवजानंती माम मूढ़ा मानुषिम तनुमाश्रितम, कि ऐसे लोग मेरे बारे में गलत जानते हैं, ऐसे लोग मूर्ख होते हैं जो मेरे बारे में गलत जानकारी रखते हैं और ये सोचते हैं कि मैंने किसी मनुष्य के शरीर का आश्रय ले लिया है। भगवान तो हर चीज को आश्रय देते हैं, भगवान को किसी का आश्रय लेने की क्या आवश्यकता है। मानुषिम तनुम आश्रितम, तो भगवान को किसी का शरीर के आश्रय लेने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि भगवान का जिस प्रकार से रूप है, जिस प्रकार से उनका फॉर्म है, वही फॉर्म उन्होंने मनुष्य को अपनी फॉर्म उन्होंने दी है। उल्टा है एक तरीके से, मनुष्य ने एक प्रकार से भगवान के रूप का एक प्रकार से आश्रय लिया हुआ है। तो इस तरह से अगर समझेंगे तो वो सही समझ होगी। अगला देखते हैं, श्री कृष्ण के सामान्य श्री कृष्ण को सामान्य व्यक्ति मानने वाले मोहग्रस्त। जो लोग भगवान श्री कृष्ण को एक सामान्य व्यक्ति मानते हैं उन्हें मोहग्रस्त क्यों कहा गया है? पहला विकल्प, क्योंकि वो पुस्तकें नहीं पढ़ते हैं। दूसरा, क्योंकि वे कुछ अधिक ही पढ़ लेते हैं। तीसरा, क्योंकि वे श्री कृष्ण के शाश्वत रूप को नहीं समझते हैं। और चौथा, क्योंकि वे अत्यधिक आलसी होते हैं। तो आप बताइए कौन इसमें सही उत्तर देना उत्तर देना चाहेंगे?
चलिए अशोक प्रभु जी को एक बार फिर से अवसर देते हैं। प्रभु जी बताइए आपका उत्तर।
क्योंकि वे श्री कृष्ण के शाश्वत रूप को नहीं समझते हैं।
हाँ क्योंकि वो श्री कृष्ण के शाश्वत रूप को नहीं समझते हैं। तो ये पिछले वाले श्लोक से ही जुड़ा हुआ है।
जी जी।
तो जो पिछले वाले श्लोक में भगवान कहते हैं कि मूर्ख लोग सोचते हैं कि मैंने मनुष्य के शरीर का आश्रय ले लिया है। तो वो ऐसा सोच, ऐसा इसलिए सोचते हैं क्योंकि उन्हें भगवान के परम भाव के बारे में जानकारी नहीं होती है। तो इसलिए वो ये सोचते हैं कि उन्होंने मनुष्य का शरीर का आश्रय लिया है। और यदि वो श्री कृष्ण के शाश्वत रूप को समझते तो इस प्रकार का गलत अवधारणा वो भगवान के बारे में नहीं रखते। तो सही उत्तर इसका बिल्कुल प्रभु जी ने एकदम सटीक दिया है, क्योंकि वे श्री कृष्ण के शाश्वत रूप को नहीं समझते हैं। अगला देखते हैं, महात्मा के गुण। ये तेरहवां श्लोक है। <clears throat> श्री कृष्ण अर्जुन को एक महात्मा के किन किन गुणों के बारे में बताते हैं। पहला, महात्मा दैवी प्रकृति में स्थित रहता है। दूसरा, महात्मा अनन्य भाव से श्री कृष्ण को, श्री कृष्ण की भक्ति करता है। तीसरा, महात्मा भौतिक प्रकृति के अधीन होता है। चौथा, महात्मा जानता है कि श्री कृष्ण ही आदि परम पुरुष हैं, समस्त कारणों के कारण हैं। इसमें ई अच्छा हमने इसमें चार से अधिक विकल्प दिए हैं। ई है विकल्प ए, सी और डी सही है और एफ़ है विकल्प ए, बी और डी सही है। तो इसमें कौन उत्तर देना चाहेंगे? एक बार फिर से दो लोगों ने अपने हाथ उठाए हैं। आ, इस बार पूर्णिमा मल्होत्रा माता जी ने भी हाथ उठाया है, तो एक बार हम पूर्णिमा माता जी को अवसर देना चाहेंगे। माता जी आप बताइए आपका क्या उत्तर है?
मेरा है F A B D C सही है।
ए बी डी सही है। तो देखते हैं, ए महात्मा दैवी प्रकृति में स्थित रहता है, महात्मा अनन्य भाव से श्री कृष्ण की भक्ति करता है, और डी है महात्मा जानता है कि श्री कृष्ण ही आदि परम पुरुष हैं, समस्त कारणों के कारण है। आपने सी को गलत विकल्प क्यों बताया माता जी, आप बता सकती हैं?
क्योंकि महात्मा भौतिक प्रकृति संसारी उसमें तो नहीं होता ना अधीन से हटके तभी प्रभु की तरफ़ लगता है।
संसारी उस, संसारी उसमें आदि नहीं होता। हट, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि आप लोग बहुत अच्छे से सोच समझ के विकल्प चुन रहे हैं और तुक्का नहीं लगा रहे हैं और बहुत अच्छे से आपने उत्तर दिया। यहाँ पर तेरहवां श्लोक भी यदि हम पढ़ें तो उसमें भी यही भगवान कहते हैं, महात्मा नस्तु माम पार्था दैवीम प्रकृतिम आश्रिता। हाँ, तो यहाँ महात्मा के बारे में जैसे हम कई बार महात्मा शब्द का प्रयोग आम जीवन में, आम बोलचाल में करते रहते हैं, लेकिन महात्मा कौन है वास्तव में उसकी यदि परिभाषा भगवत गीता के अनुसार देखी जाए तो नौवें अध्याय का तेरहवां श्लोक देख सकते हैं।
इसमें भगवान बता रहे हैं कि महात्मा नस्तु माम पार्थ दैवीम प्रकृति आश्रिता, जो दैवी प्रकृति के अंदर स्थित रहता है। और फिर कहते हैं भजन्ते अनन्य मनसो अनन्य मनसो मतलब अनन्य भाव से वो भगवान की भक्ति करता है। और ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम, और वह यह जानता है कि भगवान श्री कृष्ण एक्चुअली भूतादिम अव्ययम है, वो वास्तव में आदि पुरुष हैं, समस्त कारणों के कारण है। तो देखिए यहाँ पर तीन गुण महात्मा के बताए हैं। तो यदि ये तीन गुण महात्मा के किसी के अंदर हैं तो उसको, उस व्यक्ति को हम महात्मा की परिभाषा के अंदर सटीक मानते हैं। ज्यादातर हम लोग कई बार किसी ऐसे व्यक्ति को भी महात्मा बोलने लगते हैं जो भौतिक रूप से संपन्न होता है, है इस प्रकार से हम उनको महात्मा बोलने लगते हैं। लेकिन महात्मा वास्तव में कौन है उसका यहाँ पर सुंदर परिभाषा तेरहवें श्लोक में दिया है। चलिए, ये बहुत सुंदर उत्तर दिया माता जी ने। माता जी का उत्तर है विकल्प ए, बी और डी सही है। बहुत सुंदर। परमेश्वर के साथ एकत्व, हम्म, देखते हैं इसमें क्या अर्थ है। यहाँ प्रश्न है, परमेश्वर तथा स्वयं को एक मानकर पूजा करने वालों को किस नाम से जाना जाता है? अच्छा अच्छा, पंद्रहवां श्लोक है ये। और यहाँ पर भगवान, यहाँ पर विकल्प कौन कौन से हैं? पृथक्त्वेन, विश्वतो मुखम, एकत्वेन और भक्त। हम्म, तो इसमें सही उत्तर कौन बताएँगे? चलिए निर्मला माता जी, आप बताइए सही उत्तर क्या है?
सही उत्तर है सी, एकत्वेन।
एकत्वेन। तो आपने अब जब सही उत्तर दिया है तो आप ये बताइए कि आपने पृथक्त्वेन को क्यों नहीं चुना? पृथक्त्वेन कौन होते हैं?
वो होते हैं जो परमात्मा को अपने से अलग समझते हैं।
परमात्मा को अपने से अलग समझते हैं। परमात्मा तो परमात्मा तो हमारे से अलग हैं, उसमें गलत तो नहीं समझते यदि वो समझते हैं पृथक्त्वेन।
अलग समझ।
हमने पृथक्त्वेन की परिभाषा अपनी कक्षा में कुछ और बताई थी। आ, कौन बता सकते हैं?
की
आप देखिए प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में अपने दिया है।
जो अलग अलग देवी देवताओं की पूजा करते हैं जैसे भगवान शिव दुर्गा देवी माँ।
हाँ।
हाँ हाँ जी।
हाँ, तो वो वो किसी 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 ना किसी रूप को भगवान का रूप बनाकर उनको पूछते हैं। आपने तन्वी जी माता जी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया। आ, हाँ, और विश्वतो मुखम बताइए, विश्वतो मुखम की क्या?
हाँ जी। भाई वो विश्व रूप में ही मेरी उपासना करते हैं कि मैं ही सब कुछ हूँ।
हाँ जी बिल्कुल, बहुत सुंदर। तो वो जो पूरा ये जो जगत हमारे चारों ओर हमारे नजर आता है, इतना बड़ा आकाश है, सूर्य है, चंद्रमा है, पेड़ पौधे हैं, इतनी बड़ी प्रकृति है, तो वो सोचते हैं कि ये इतनी बड़ी प्रकृति जो हमारे चारों ओर है ये भगवान का ही रूप है।
हाँ।
ये भगवान भगवान का रूप यही है।
हाँ।
इस प्रकार से वो प्रकृति को भगवान के रूप में, भगवान के रूप में उसको पूजने लगते हैं। तो ये होते हैं विश्वतो मुखम। और एकत्वेन वो होते हैं जो स्वयं को और भगवान को आध्यात्मिक मानते हैं, एक जैसा मानते हैं। हम्म, तो इस प्रकार से उनको एकत्वेन कहा जाता है। और इन्हीं एकत्वेन जो ये जो श्रेणी होती है, इनको ब्रह्मवादी भी बोलते हैं। इनका एक नाम, अन्य नाम ब्रह्मवादी भी है। तो आपने यहाँ उत्तर बिल्कुल सही दिया। और भक्त कौन होते हैं? भक्त जो होते हैं, जो वास्तव में भगवान के व्यक्तिगत रूप को अच्छे से जानते हैं, जैसे श्री श्याम सुंदर, श्री वृंदावन बिहारी, श्री राधा कृष्ण, इस प्रकार से जो भगवान के परम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के व्यक्तिगत रूप को समझते हैं, उन्हें भक्त कहते हैं। तो आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया। सी का जो आपका विकल्प है वो सही है, एकत्वेन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां, देव उपासकों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पर हमें गलत कथन चुनना है, जो कथन सही नहीं है वो कथन चुनना है। वे स्वर्ग की प्राप्ति करते हैं। माफ कीजिए, ये सातवें अध्याय का नहीं है, ये जहां तक मुझे लगता है ये नवे अध्याय का बीसवां श्लोक है। तो यहाँ सात पॉइंट टू नहीं है, ये नाइन पॉइंट टू है, नाइन पॉइंट टू जीरो। तो देव उपासकों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? वे स्वर्ग की प्राप्ति करते हैं, वे अप्रत्यक्ष रूप से श्री कृष्ण की ही उपासना करते हैं, वे किसी प्रकार के पुण्य अर्जित नहीं करते हैं, वे वेदों का अध्ययन करते हैं। तो इसमें सही उत्तर बताएं कौन देंगे? ये थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है। हाँ निर्मला माता जी बताइए।
सातवें का आएगा सी, वे किसी प्रकार के पुण्य को अर्जित नहीं करते हैं।
बहुत सुंदर। अच्छा, तो पहला विकल्प है वे स्वर्ग की प्राप्ति करते हैं। तो ये आप कैसे कह सकती हैं कि वो स्वर्ग की प्राप्ति करते हैं? कहाँ से मिलती है आपको ये जानकारी?
ये भगवान ने बताया है गीता में कि जो देवताओं की उपासना करते हैं, वो जो स्वर्ग चाहते हैं वो उस हिसाब से उपासना करते हैं तो वो स्वर्ग की प्राप्ति करते हैं, मगर वो फल भी उनका नाशवान होता है।
फल भी उनका नाशवान होता है। तो जब उनके जब उनके पुण्य क्षीण हो जाते हैं तो वे पुनः धराधाम पे मृत्यु लोक में वो पुनः वापस आ जाते हैं।
हाँ जी। हाँ। मृत्यु लोक में।
बहुत सुंदर। तो इसी प्रकार से सी ऑप्शन भी, वे किसी प्रकार के पुण्य अर्जित नहीं करते हैं। तो देव उपासना से, देवताओं की उपासना से पुण्य तो मिल जाते हैं, लेकिन ये पुण्य जो है वो क्षण, मतलब क्षण भंगुर होते हैं, मतलब नाशवान होते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ जी।
वो उनका उनका विनाश संभव है पुण्यों का। और जैसे जैसे वो पुण्य समाप्त हो जाते हैं, वैसे वैसे उनका स्वर्ग में जो रहना है वो भी कम होता चला जाता है। और जैसे पुण्य पूरे समाप्त हो जाते हैं तो पुनः धरती पर वापस आ जाते हैं, मृत्यु लोक पे वापस आ जाते हैं। और वे वेदों का अध्ययन करते हैं। इस, इसको कैसे समझेंगे आप? वेदों का अध्ययन करते हैं।
वेदों का अध्ययन करने से ही उन्हें पता लगता है कि भाई किस देवी देवता की पूजा करने से कौन सा फल मिलता है।
बहुत सुंदर। तो ये एक प्रकार से कर्मकांड को यहाँ पर इंगित करता है, कर्मकांड को यहाँ पर रेफर करता है कि वेदों में यदि आपको कोई भौतिक लाभ चाहिए तो किसी ना किसी देवी देवता की उपासना से आप वो भौतिक लाभ प्राप्त करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। और इसीलिए यहाँ पर वेदों का अध्ययन के बारे में लिखा है। त्रय विद्या माम सोमपाह पूत पापा जो लोग वेदों का अध्ययन करते हैं, सोमरस का पान करते हैं, स्वर्ग जाने के लिए इच्छुक रहते हैं, वो मेरी ही पूजा करते हैं, लेकिन इनडायरेक्टली करते हैं, है ना?
हम्म।
इसी इसी तरह से यहाँ पर श्लोक लिखा गया।
हाँ।
चलिए तो सही उत्तर आपका है आ, वे किसी प्रकार के पुण्य अर्जित नहीं करते हैं। आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया। आठवां प्रश्न लेते हैं। श्लोक 9.22 में नौवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में योगक्षेमम वहाम्यम का अर्थ समझाएँ। तो ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। इसमें कौन अपने शब्दों में हमें योगक्षेमम वहाम्यम का अर्थ समझाना चाहेंगे? तो निर्मला माता जी हाथ उठा रही हैं और भी कोई भक्त यदि भाग लेना चाहें, समझाना चाहें। चलिए निर्मला माता जी आप ही बताइए।
हाँ।
हाँ जी।
श्री कृष्ण कहते हैं कि जो अनन्य भक्त मेरा निरंतर चिंतन करते हैं उन भक्तों का योग क्षेम मानना अप्राप्त की प्राप्ति और प्राप्त की रक्षा मैं वहन करता हूँ।
जी। हम्म। हाँ ये तो योगक्षेमम का अर्थ हो गया। आ, और इसको आप थोड़ा सा भावार्थ या तात्पर्य के अनुकूल करके बता बता सकती हैं कैसा उसका प्रभुपाद जी ने इसको कैसे समझाया है अपने तात्पर्य में?
हाँ।
आपने बिल्कुल ठीक समझाया है अर्थ यही है।
हाँ जी आपने इसका उदाहरण दिया था जैसे एल आई सी का कंपनी का जैसे कि उसका भाव है मगर वो व्यवसायिक है कंपनी।
हाँ हाँ। हाँ वो व्यावसायिक है।
मगर परमात्मा से अनन्य प्रेम करते हैं तो ये वही काम करता है भाई भगवान फिर हमारा पूरा भार स्वयं उठाते हैं।
भगवान भार पूरा स्वयं उठाते हैं। केवल भगवान जब भार उठाते हैं तो वो केवल इसी जीवन तक सीमित नहीं रहता है। वो कई जन्मों तक भगवान अपना, भगवान जो है वो भक्त का भार उठाते हैं।
हाँ जी।
तो प्रभुपाद जी ने देखिए उसको तात्पर्य में कैसे समझाया है। यहाँ पर भगवान अपने शुद्ध भक्त के प्रति अपनी भावना व्यक्त कर रहे हैं इस श्लोक के अंदर।
हाँ?
और वो कहते हैं कि भगवान ऐसे भक्त की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं जो उनके पास है उसकी रक्षा करते हैं और भगवान ऐसे व्यक्ति की भक्ति को दृढ़ करते हैं और ऐसे व्यक्ति की भक्ति की रक्षा करते हैं। तो देखिए, प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में हमने तो इसको समझा कि जो हमारी आवश्यकता है उसे पूरा कर देते हैं और जो हमारे पास है ऑलरेडी उसकी वो रक्षा करते हैं। लेकिन प्रभुपाद जी ने इसका जो तात्पर्य दिया है वो भक्ति के अनुसार दिया है। प्रभुपाद जी क्या कह रहे हैं? जो व्यक्ति भगवान के प्रति अनन्य भक्ति रखता है, भगवान ऐसे व्यक्ति की भक्ति को दृढ़ करते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति भक्ति कर रहा है लेकिन भक्ति में पूर्ण रूप से दृढ़ नहीं है, तो भगवान ऐसे व्यक्ति की भक्ति को और मजबूत बनाते हैं। और दूसरा, यदि उस व्यक्ति की भक्ति जो है वो मजबूत हो चुकी है, दृढ़ हो चुकी है, तो भगवान ऐसे व्यक्ति को आ, उसकी भक्ति की रक्षा करते हैं। कभी उसके जीवन में कोई कठिन समस्या आ जाए या कोई पतन का कारण कोई बन जाए तो भगवान उसे बचाते हैं। तो ये भगवान का योगक्षेमम वहाम्यहम है। तो प्रभुपाद जी ने इसका जो तात्पर्य है वो भक्ति के हिसाब से, भक्ति के अनुसार उन्होंने यहाँ पर उसका तात्पर्य किया है। तो ये योगक्षेमम वहाम्यम का अर्थ है। आपने एलआईसी का उदाहरण भी दिया, बहुत ही अच्छा उदाहरण है। अगर आप एलआईसी के लोगों को देखें तो उसमें लिखा रहता है योगक्षेमम वहाम्यम, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी, ऐसा उनका कोई स्लोगन स्लोगन रहता है है ना।
बाद भी।
तो जीवन के बाद भी, बाद भी मतलब क्या, जो पीछे जो छूट जाते हैं उनकी थोड़ी बहुत सहायता वो होती है धन से, लेकिन भगवान तो क्या है कि वो उस व्यक्ति की जो मृत्यु के बाद दूसरा शरीर ले लेता है वहां भी उसका ध्यान रखते हैं, उसकी भक्ति को, उसकी रक्षा करते हैं, उसकी भक्ति को दृढ़ बनाते हैं। तो ये भगवान जो है अपनी शुद्ध भक्ति के गुण बता रहे हैं, शुद्ध भक्ति के लाभ बता रहे हैं इस श्लोक के माध्यम से। अगला श्लोक देखते हैं, अगला प्रश्न, देवी देवताओं के उपासक। तो एक और प्रश्न देवी देवताओं पर है, देवी देवताओं की पूजा करने वालों के बारे में कौन सा कथन सही है? यहाँ पर हमने तीन श्लोकों को एक साथ इसके अंदर कवर किया है, इक्कीसवां, तेईसवां और पच्चीसवां। पहला विकल्प है देवी देवताओं की उपासना करने वाले बहुत बुद्धिमान नहीं होते। देवी देवताओं की पूजा करने वाले भी श्री कृष्ण को प्राप्त होते हैं। देवी देवताओं की पूजा में कोई त्रुटि नहीं है। देवी देवताओं की पूजा द्वारा फल प्राप्त फल कभी क्षीण नहीं होता। तो कौन सा कथन सही है? इसमें हमें एक विकल्प चुनना है, कौन सा कथन सही है जो सही हो,
देवी देवता
बताइए।
देवी देवताओं की पूजा करने वाले।
चलिए मनीष, मनीष प्रभु जी से पूछते हैं।
मेरा आंसर तो ए है प्रभु जी। देवी देवताओं की उपासना करने वाले बहुत बुद्धिमान नहीं होते।
ओके तो देवी देवताओं की उपासना करने वाले भी श्री कृष्ण को प्राप्त होते हैं, ये कथन गलत है, बराबर? देवी देवताओं की पूजा में कोई त्रुटि नहीं है, ये कथन भी गलत है।
नहीं
तेईसवें श्लोक में भगवान बोलते हैं कि जो देवी देवताओं की उपासना करते हैं वो अविधि पूर्वक होती है, हैं? तो वो भी आपका उत्तर बराबर है। तो देवी देवताओं की पूजा द्वारा फल प्राप्त फल कभी क्षीण नहीं होता। तो पिछले श्लोक में हमने इसकी चर्चा करी थी पिछले प्रश्न में।
करेक्ट।
तो आपका उत्तर देखते हैं, आपका उत्तर देवी देवताओं की उपासना करने वाले बहुत बुद्धिमान नहीं होते हैं, बिल्कुल ठीक। तो देवी देवताओं की उपासना करना ऐसा नहीं है कि जैसे कि हमने एक अपनी अन्य क्लास में बताया था कि जो व्यक्ति बिल्कुल भी पूजा पाठ नहीं करता है, बिल्कुल भी कोई विधि विधान, धार्मिक विधि विधानों का पालन नहीं करता है, तो ऐसा व्यक्ति यदि देवी देवताओं की उपासना की ओर लगता है तो उसे कहेंगे कि भी चलो कुछ तो करता है, है? और जो व्यक्ति वास्तव में भगवत प्राप्ति के लिए प्रयत्नशील है और वो व्यक्ति भगवत प्राप्ति का साधन छोड़ के, मार्ग छोड़ के देवी देवताओं की उपासना में पड़ जाए तो वो निंदनीय है। तो ये ऐसा ही है कि जो बच्चा पहले 40 परसेंट मार्क्स लाता था, अब 60 परसेंट लाने लगा, तो वो ऐसा है कि पहले पूजा पाठ बिल्कुल नहीं करता था, अभी देवी देवताओं की पूजा करने लगा है, तो वो अच्छा है, सराहनीय है, प्रशंसनीय है। और जो व्यक्ति, जो बालक 90 प्रतिशत मार्क्स लाता था, अब वो वो भी 60 परसेंट मार्क्स लाने लगा, तो वो ऐसा है कि जो भगवत प्राप्ति के मार्ग पे लगा हुआ था वो अभी देवी देवताओं की उपासना में लग गया। तो इसलिए उसको तरीके से देखना चाहिए और इस इस बात से हमें ये निर्णय कभी नहीं निकालना चाहिए कि देवी देवता जो हैं वो हीन प्राणी हैं, हैं हमें देवी देवताओं का सम्मान करना चाहिए, देवी देवताओं का हमें आदर करना चाहिए, लेकिन उसी के साथ साथ हमें भगवान के सामने देवी देवताओं की जो वास्तव में जो स्थिति है उसको भी समझना चाहिए और भगवान की उपासना को देवी देवताओं की उपासना के समान नहीं मानना चाहिए। देवी देवताओं की उपासना अपने स्थान पर है, लेकिन भगवान की उपासना, भगवान का ध्यान, भगवान का स्मरण वास्तव में सर्वश्रेष्ठ है, सर्वोत्तम है। इसको इस तरह से हमें समझना चाहिए। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। श्लोक 9.26 में, श्लोक 9.26 में भक्ति शब्द का दो बार उपयोग हुआ है, इससे क्या समझते हैं आप, इससे क्या इंगित होता है? तो ये हमारा शॉर्ट आंसर टाइप है, तो कौन इसका उत्तर देना चाहेंगे? ये 26वां श्लोक है।
मैं दूँ प्रभु जी।
हाँ तन्वी माता जी आप बताइए।
इसमें प्रभुपाद जी ये बताते हैं कि भक्ति करना बहुत सरल है।
हम्म बहुत सुंदर।
भक्ति करने, भक्ति कर, भक्ति करना इसलिए सरल है कि भक्ति भाव से अगर जो हम श्री कृष्ण को कुछ भी अर्पित करें तो श्री कृष्ण उसको ग्रहण करते हैं।
हम्म बहुत सुंदर।
भक्ति और प्रेम से अर्पण कर, कर, करता हुआ एक फूल हो चाहे एक पत्ता हो जल हो आदि कुछ भी हम उनके चरणों में प्रदान करें तो श्री कृष्ण उसको उसकी शुद्ध भक्त की शुद्ध चेतना को देखकर वो स्वीकार करते हैं।
हम्म
और उस प्रेम से हमें श्री कृष्ण के माधुर्य का ज्ञान होता है।
बहुत सुंदर। बहुत सुंदर बहुत सुंदर। लेकिन यहाँ पर प्रश्न ये था कि भक्ति शब्द का दो बार उपयोग हुआ है, इसमें आ, कैसे इसको आप बताएँगे? आपने उत्तर तो दिया है पर इनडायरेक्ट उत्तर है आपका, डायरेक्ट उत्तर कैसे बताएँगी?
तो एक तो भक्ति को सरलता से हम दर्शा सकते हैं सर इसमें।
ओके, हाँ, इसमें देखिए, इसको मैंने ऐसे समझाने का प्रयास किया है। भगवान को अर्पित करने वाले वस्तुओं में सबसे मुख्य घटक है भक्ति। मतलब आप पुष्प तो अर्पित कर सकते हैं, फल अर्पित कर सकते हैं, उसके अलावा कोई और अन्य अच्छी सुंदर वस्तु भगवान को जो भोग लगाने के लिए अर्पण करने योग्य है, वो वस्तु अच्छी भी हो सकती है, ऑप्युलेंट भी हो सकती है, मतलब बड़ी महँगी भी हो सकती है, वो वस्तु आप अर्पण कर सकते हैं। किंतु उस अर्पण की, अर्पण करने की जो प्रक्रिया है उसमें जो सबसे मुख्य जो उसका घटक है, सबसे मुख्य जो उसके के अंदर जो इंग्रेडिएंट है, वो है भक्ति का भाव है। यदि आपके हृदय में प्रेम का और भक्ति का भाव है और उसके साथ-साथ आप जब उस वस्तु को अर्पित करते हैं तो भगवान तो वास्तव में किसी भौतिक वस्तु के भूखे नहीं हैं, भगवान तो मात्र हमारे भाव के और प्रेम के भूखे हैं। तो भगवान उस वस्तु में से हमारा प्रेम स्वीकार कर लेते हैं, वस्तु हमारे लिए अपना आशीर्वाद मिलाकर हमारे लिए छोड़ देते हैं, उसे ही हम बोलते हैं प्रसाद, है ना। तो इसलिए भक्ति का शब्द यहाँ पर दो बार उपयोग हुआ है। प्रभुपाद जी, प्रभुपाद जी ने भी अपने तात्पर्य में कारण बताया है। तो भक्ति शब्द का दो बार उपयोग का अर्थ क्या है कि जब हम भगवान को कोई वस्तु अर्पण करते हैं तो उसमें सबसे मुख्य जो आइटम होती है वो है हमारा प्रेम और हमारा भक्ति का भाव। तो दो बार बोलने से इस श्लोक में अर्थ ये निकलता है कि भक्ति के ऊपर हमें सबसे अधिक महत्व देना है, उस पर अधिक बल देना है। और प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में जैसे बताया है, वो कहते हैं कि भक्ति शब्द का इस श्लोक में दो बार इसलिए उपयोग हुआ है, इस बात को बल देने के लिए कि भक्ति ही श्री कृष्ण तक पहुँचने का एकमात्र साधन है। तो भक्ति का इसलिए उसको बल देने के लिए, उस भावना को बल देने के लिए, उस बात को बल देने के लिए इस श्लोक में भक्ति शब्द का उपयोग दो बार हुआ है। तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम भगवान को कभी भी कोई भी वस्तु अर्पण करें तो प्रेम के भाव के साथ, भगवान से भक्ति के भाव के साथ हमें भगवान के चरणों में हमें अर्पण करना चाहिए।
उत्तर आपका बहुत अच्छा था माता जी आपने बहुत अच्छे से समझाया। अगला प्रश्न है, जब हम अपना कर्म, भोजन, दान, तप श्री कृष्ण को अर्पण करते हैं तो इसका क्या प्रभाव होता है? तो ये सत्ताईसवां और अट्ठाईसवां श्लोक है नौवें अध्याय का। इसमें विकल्प है, <clears throat> हमें सदा श्री कृष्ण का स्मरण रहता है। हमें कर्म के बंधनों, हम कर्म के बंधनों से मुक्त होते हैं। हम मुक्त होकर भगवत धाम की प्राप्ति करते हैं। सभी विकल्प सही हैं। तो बताइए कौन उत्तर देना चाहेंगे? तीन लोगों ने हाथ उठाया है। तो इस बार हम किसको अर्पण अवसर देते हैं? हम शिखा माता जी को अवसर देते हैं। माता जी बताइए।
हाँ इसका है सभी विकल्प सही हैं डी।
सभी विकल्प सही हैं।
डी जी।
बहुत सुंदर। तो थोड़ा सा इसकी डायनेमिक समझा सकती हैं आप? हम क्या करना चाह रहे हैं इस श्लोक में? आपने हम्म
इसमें ये हाँ इसका है कि जैसे हम सदा कृष्ण जी को स्मरण करते रहते हैं और कर्म के बंधन से भी मुक्त होते हैं और ये सारे लक्षण जो हैं ये कृष्ण
हम्म हम्म। जब हम बंधनों से
और हम मुक्त होकर भगवत धाम की प्राप्ति करते हैं।
बहुत सुंदर।
जी।
तो देखिए यहाँ पर भगवान ने जो पिछले श्लोक में बताया था, छब्बीसवां श्लोक, उसमें वो बोलते हैं तद हम भक्तया उपहृतम अश्नामी प्रयतात्मनः। तो प्रयतात्मनः का मतलब ये है पिछले श्लोक में, जो बड़ी शुद्ध चेतना से मुझे ये अर्पण करता है, मैं उसे स्वीकार करता हूँ। पत्रम पुष्पम फलम तोयम, जो मुझे पत्ता, फूल, फल इत्यादि अर्पण करता है शुद्ध मन से, उसे मैं स्वीकार करता हूँ।
हम्म।
लेकिन अगले श्लोक में भगवान ऐसे भक्त के बारे में बता रहे हैं जिसका भाव, जिसकी चेतना उतनी शुद्ध नहीं हुई है अभी तक। तो भगवान यहाँ पर कहते हैं कि कोई बात नहीं, यदि चेतना शुद्ध नहीं भी हुई है, फिर भी तुम जो कुछ भी खाते हो, जो कुछ भी कर्म करते हो, जो कुछ भी दान देते हो, जो कुछ भी तपस्या करते हो, उसमें तुम भगवान को अर्पण करने का भाव रखो। तो इससे क्या प्रभाव होता है? इससे ये प्रभाव होता है कि हमें भगवान का जब हम स्मरण करते हैं तो हम, हमारे जो पूर्व जन्म के जो पाप हैं वो नष्ट होते हैं। हम कर्म के बंधनों से मुक्त होते हैं और जब हम कर्म के बंधनों से मुक्त होते हैं तो हम भगवत धाम की प्राप्ति करने योग्य बनने लगते हैं। तो ये इसका एक प्रकार से भगवान यहाँ पर बताना चाह रहे हैं कि यदि शुद्ध भाव से नहीं भी कर पा रहे हो, फिर भी करो, फिर भी करो, है? और ये अट्ठाईसवें श्लोक में इसी बात को बोल रहे हैं, शुभ अशुभ फलैरेवं मोक्ष से कर्म बंधने संन्यास योग युक्तात्मा विमुक्तो मामुपैष्यसि। मामुपैष्यसि मतलब तुम मेरे पास आते हो, और शुभ और अशुभ के जो फल होते हैं, पाप और पुण्यों के जो फल होते हैं, उनसे तुमको मोक्ष मिलता है और तुम कर्म के बंधन से छूटने लगते हो। तो ये 28वें श्लोक में उन्होंने इसका आ, मतलब बताया। तो आपका उत्तर एकदम बढ़िया है। हमने थोड़ा सा और गहराई में जाके उसकी व्याख्या करी यहाँ पर। तो सभी विकल्प सही हैं। बहुत सुंदर उत्तर। चलिए अगला देखते हैं। माफ़ कीजिए यहाँ तो हमने उत्तर ही बता दिया आपको। आ, एक मिनट रुकिए। हाँ जी। हाँ। अभी सस्पेंस थोड़ा बना रहेगा। देखिए क्या भगवान पक्षपाती हैं? अपने उत्तर को उपमाओं का सहारा लेते हुए समझाएँ। अभी भी तीन हाथ खड़े हुए हैं। अभी हम किनको अवसर देंगे? अभी हम अजीता मनियार माता जी को अवसर देते हैं। माता जी बताइए, आप इसका उत्तर देना चाहेंगे इस प्रश्न का? अजीता माता जी चलिए, मेरे ख्याल शायद वो म्यूटेड हैं। माता जी आप अनम्यूट करना चाहेंगी? कोई बात नहीं, एक बार शिखा जी को फिर से अवसर देते हैं। माता जी आप बताना चाहेंगी इसका उत्तर?
जी जी हाँ हाँ कृष्ण, श्री कृष्ण जी पक्षपाती नहीं है।
बताइए।
श्री कृष्ण सभी के लिए समान है, किंतु भक्त के लिए उनके हृदय में एक विशेष स्थान रहता है।
हाँ। ओके, बहुत सुंदर।
जैसे भगवान उस वर्षा के समान भी है जो सब पर समान रूप से बरसती है, किंतु वे एक ऐसे दानी व्यक्ति के भी समान है जो सभी को दान तो देते हैं, किंतु अपने बच्चों के लिए उनके हृदय में एक विशेष स्थान रहता है।
बहुत सुंदर। हाँ। हाँ तो जब उस दानी व्यक्ति के हृदय में अपने बच्चों के लिए विशेष स्थान रहता है तो उसे हम पक्षपात नहीं कह सकते, हैं?
जी।
इसलिए भगवान को पक्षपाती कहना ठीक नहीं है। भगवान जब भक्त के लिए एक विशेष स्थान अपने हृदय में रखते हैं तो एक प्रकार से भगवान जो भक्त के प्रेम का जो आदान प्रदान है, भक्त के प्रेम का वास्तव में उत्तर एक प्रकार से उसको देते हैं। भक्त प्रेम करता है भगवान से, भगवान भी उसका उत्तर प्रेम के साथ ही देते हैं, इसलिए भक्त को वो अपने हृदय में एक विशेष स्थान देते हैं। तो आपने बहुत ही सटीक व्याख्या करी, बहुत सुंदर। तो यहाँ देखिए उत्तर इसका क्या है, भगवान किसी से पक्षपात नहीं करते, वे सभी के लिए समान हैं। उपमा वर्षा हर स्थान पर बिना किसी भेदभाव के गिरती है। तो भगवान कैसे हैं? भगवान वर्षा के ही समान हैं, किंतु भगवान अपने भक्त के लिए अपने हृदय में विशेष स्थान रखते हैं। इसे पक्षपात नहीं कहा जा सकता, यह तो भगवान के प्रेम का आदान प्रदान करने की प्रकृति के कारण है।
उपमा, यदि कोई धनवान व्यक्ति एक समान दान करे, किंतु फिर भी अपनी संतान के प्रति उसके हृदय में एक विशेष स्थान होता है, इसे पक्षपात की संज्ञा नहीं दी जा सकती। तो हम भगवान के एक प्रकार से बालकों के समान हैं। भगवान हमें अपना बालक मानते हैं, विशेष बालक मानते हैं। हालाँकि वो हर किसी के साथ समान व्यवहार करते हैं, किंतु भक्त के लिए एक विशेष स्थान होता है और ये भगवान का प्रेम है भक्त के प्रति। क्योंकि भक्त भी भगवान के प्रति प्रेम रखता है, इसलिए भगवान भी उसका उत्तर अपने प्रेम के द्वारा ही भक्त को देते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। श्लोक 9.30 में, तीसवें श्लोक में श्री कृष्ण अपने भक्त को दुराचारी होने के बाद भी क्षमा करने के लिए क्यों कहते हैं? भगवान अपने भक्त से अनन्य प्रेम करते हैं। भगवान अपने भक्त का अहित होते नहीं देख सकते। भगवान अपने भक्त की भक्ति को क्षमा द्वारा पुरस्कृत करते हैं। भगवान अपने भक्त का क्षणिक पतन होने पर उसे अयोग्य नहीं मानते हैं। ये थोड़ा सा कठिन प्रश्न है, कौन उत्तर देना चाहेंगे? <clears throat> और लोग भी हाथ उठाना चाहेंगे? अभी शिखा माता जी का हाथ उठा हुआ है और और भी हाथ उठे हैं जल्दी जल्दी। तो हम हरीश प्रभु को अब अवसर देते हैं। हरीश मनियार प्रभु जी बंबई से। प्रभु जी म्यूट अनम्यूट कीजिए अपने आप को।
हेलो।
हाँ प्रभु जी, हम सुन सकते हैं आपको, बताइए।
अच्छा मेरे हिसाब से सभी विकल्प सही है।
सभी विकल्प सही हैं। भगवान अपने भक्त से अनन्य प्रेम करते हैं। भगवान अपने भक्त का अहित होते नहीं देख सकते हैं। लेकिन यदि कोई भक्त जो है वो क्या इसी वजह से वो इसका कारण वैसे आ, सभी विकल्प तो सही नहीं है प्रभु जी इसमें वास्तव में।
अच्छा ओके ओके भगवान अपने भक्त से अनन्य सॉरी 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 भगवान।
तो हम हम हाँ तो हम एक बार किसी और भक्त को भी अवसर देते हैं। अभी किसको दे सकते हैं हम?
सॉरी।
अशोक शर्मा प्रभु जी आप बताना चाहेंगे?
जी सर, भगवान अपने भक्त का क्षणिक पतन होने पर भी उसे अयोग्य नहीं मानते हैं।
हाँ भगवान अपने भक्त का क्षणिक पतन होने पर भी उसे अयोग्य नहीं मानते हैं। इसको थोड़ा विस्तार से समझा सकते हैं आप? जैसे हमने कक्षा में समझाया था, कोई आप उदाहरण देके समझा सकते हैं? क्योंकि यदि हम कहें कि कोई व्यक्ति दुराचारी है और भक्त भगवान जो है उसे क्षमा कर देते हैं या क्षमा करने के लिए कहते हैं, तो आपने उत्तर दिया कि क्षणिक पतन होने पर उसे अयोग्य नहीं मानते हैं। तो क्षणिक पतन से क्या आपका तात्पर्य है?
जैसे चाँद में धब्बे होते हैं,
जी।
चाँद में धब्बे होते हैं, लेकिन चांदनी में ठंडक उतनी रहती है जितनी धब्बे रहने पर भी रहती है, धब्बे ना रहने पर भी रहती है।
अच्छा चलिए, और किसी पौराणिक कथा के, हाँ बताइए।
और दूसरा परीक्षा,
हाँ बताइए।
हाँ, परीक्षा, परीक्षा।
राजा राजा परीक्षित ने शमीक ऋषि के गले में वो सांप मरा हुआ सांप डाल दिया था।
जी जी जी।
और क्रोध क्रोध के कारण उनको श्राप दे दिया तब भी भगवान ने उनका उद्धार किया।
जी। बहुत सुंदर हाँ। आपने सही सही उदाहरण दिया, सही कथा सुनाई। आ, तो हमने ये देखा था इस श्लोक में कि भगवान वास्तव में आ, अपने भक्त को सपोर्ट देते हैं। भक्ति में जब वो भक्त लगा होता है, कोई व्यक्ति लगा होता है, तो उसे अपना सपोर्ट देते हैं। जैसे कई बार कोई छात्र जो है कक्षा में बड़ी मेहनत करता है, लेकिन कभी कभार किसी कारण से बालकपन में लड़, लड़कपन में वो कोई गलती कर बैठता है। तो जो समझदार अध्यापक होता है तो वो छोटी मोटी भूल जो होती है ऐसे व्यक्ति की, ऐसे बालक की, कि वो कई बार अनदेखा कर देते हैं, कि भाई ये तो छोटी मोटी भूल है, आ, किसी वजह से ये ऐसा कर बैठा है वास्तव में, लेकिन हृदय से वो ऐसा नहीं है। है तो इस बात को समझाते हुए भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो मेरा भक्त होता है, हो सकता है कि भौतिक प्रकृति के प्रभाव में आकर कभी कोई वो ऊंच नीच या कोई छोटी मोटी गलती कर बैठे। जैसे कई बार हम कई बार किसी कारण से, किसी दबाव में आकर, किसी परिस्थितियों के कठिनाइयों में उलझ कर कई बार हम हमारा व्यवहार अनुचित हो जाता है। है तो भगवान कहते हैं कि ऐसे छोटी मोटी जो गलतियाँ होती हैं, अगर मेरे भक्त की मैं उनको अनदेखा कर देता हूँ, और हमें ऐसी गलतियाँ जो हैं, छोटी मोटी जो गलतियाँ हैं, वो अनदेखा कर देनी चाहिए। तो प्रभु जी ने बड़ी सुंदर कथा बताई कि परीक्षित महाराज ने जब शमीक ऋषि के गले में सांप डाल दिया था, तो वास्तव में उस समय वो बड़े भूखे थे, प्यासे थे, वन में भटक रहे थे, तो उस भूख और प्यास के दबाव में आकर उन्होंने ऐसी गलती कर बैठे। लेकिन बाद में जब वो वापस अपने राजमहल पहुँचे तो उन्हें तुरंत अपनी गलती के लिए पश्चाताप हुआ और उन्होंने योजना बनाई कि कैसे मैं शमीक ऋषि को जाकर उनसे क्षमा याचना करूँ। लेकिन इतने में ही उनका जो पुत्र था श्रृंगी, उन्होंने महाराज परीक्षित को श्रापित कर दिया। पर वो लंबी कथा है, फिर कभी हम चर्चा करेंगे उस पर। पर कहने का भाव ये है कि परीक्षित महाराज ने फिर जब श्रृंगी ने उन्हें श्रापित किया तो उस पर प्रतिकार नहीं किया और उस श्राप को उन्होंने स्वीकार किया और तुरंत ही अपना राजमहल छोड़कर उन्होंने भगवत प्राप्ति के लिए प्रयास आरंभ कर दिया। तो भक्त जो है वो हृदय से एक अच्छा व्यक्ति होता है, एक संवेदनशील व्यक्ति होता है। तो ऐसे ही भक्त के लिए भगवान कहते हैं कि छोटी मोटी भूल जो है उनको क्षमा कर देना चाहिए, इससे भक्त की जो अयोग्यता है वो साबित नहीं होती है।
तो हमें लेकिन इस प्रकार के जो श्लोक गीता में आते हैं, उनको कोई लाइसेंस मानकर जानबूझकर कोई पाप कर्म में नहीं लिप्त होना चाहिए। और कभी कभार कोई गलती से अनचाहे हमारे से यदि कोई हो जाए तो ये श्लोक पढ़कर हमें ये संवेदना, ये ये आ, हमारे अंदर एक सांत्वना होनी चाहिए कि भगवान वास्तव में मेरी गलती देख रहे हैं, मेरा ऐसी मंशा नहीं थी, हो गई है, भगवान से मैं क्षमा प्रार्थी हूँ और उनसे प्रार्थना करता हूँ कि मुझे इतनी शक्ति दें, इतनी भक्ति दें कि मैं ऐसी गलती दोबारा ना कर पाऊँ, ना मुझसे हो। तो इस प्रकार की भावना भक्त की रहती है। तो सही उत्तर बिल्कुल प्रभु जी ने दिया यहाँ पर। इसका सही उत्तर है डी, भगवान अपने भक्त का क्षणिक पतन होने पर भी उसे अयोग्य नहीं मानते हैं। चौदहवां श्लोक, चौदहवां प्रश्न, भक्ति योग की विशेषताएँ। भक्ति योग के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? भक्ति में उच्च तथा निम्न जाति के लोगों में कोई भेद नहीं होता है। तो हमें इसमें गलत ऑप्शन चुनना है। भक्ति साधक को बड़े से बड़े ज्ञानी तथा योगी से भी महान बना सकती है। अधम योनि चांडाल भी शुद्ध भक्त के संसर्ग में आकर शुद्ध हो जाते हैं। भक्ति की विधि के लिए उच्च कुल, उच्च ब्राह्मण कुल में जन्म लेना आवश्यक है। तो कौन सा कथन सही नहीं है? कौन बताएँगे, बताइए। अभी हमने पूर्णिमा मल्होत्रा माता जी को हम अवसर देते हैं। पूर्णिमा माता जी, आप बताना चाहेंगे?
મારું આવતું જ નથી. કરું છું તો
भक्ति की विधि के लिए उच्च ब्राह्मण कुल में जन्म लेना आवश्यक है।
હા आवश्यक नहीं है हाँ
हाँ ये कथन गलत है है ना? ये कथन गलत है।
हाँ હું આ જ કરવાની હતી.
तो भक्त वास्तव में सही कथन कौन कौन से हैं? भक्ति में उच्च तथा निम्न जाति के लोगों में कोई भेद नहीं होता
આપણે જવાબ પણ આપે છે
नहीं
है। और भक्ति साधक को बड़े से बड़े ज्ञानी तथा योगी से भी महान बना सकती है। और अधम योनि चांडाल भी शुद्ध भक्त के संसर्ग में आकर शुद्ध हो जाते हैं। तो इसका उदाहरण हमने दिया था अपनी कक्षा में, कोई याद दिला सकते हैं? ये सी जो ऑप्शन है,
रत, रत्नाकर डाकू सर।
रत्नाकर डाकू का हमने आपको उदाहरण दिया था। ये कौन है रत्नाकर डाकू?
વાલ્મીકી તુલસી વાલ્મીકી
ये स्वयं वाल्मीकि मुनि है, रामायण के रामायण के रचयिता। तो ये वास्तव में डाकू का काम करते थे, डकैत थे, लेकिन नारद मुनि के संपर्क में आकर वो शुद्ध हुए और इतने शुद्ध हुए कि उन्होंने रामायण जैसे महान ग्रंथ की रचना उन्होंने कर डाली।
जी जी।
तो ये भक्ति की विशेषता है, भक्ति की ये ताकत है, शक्ति है। भक्ति की विधि के लिए उच्च ब्राह्मण कुल में जन्म लेना आवश्यक है। तो ये कथन सही नहीं है भक्ति को लेकर। किसी भी कुल में, किसी भी योनि में आप जन्म लें, किसी भी मनुष्य योनि में जन्म लें तो आप भक्ति में आगे बढ़ सकते हैं। गीता का सार ये कौन सा है? हाँ भगवान को प्राप्त करने की कौन सी विधि बताई गई है? अच्छा चौतीसवां श्लोक, गीता का सार हमने बताया था। भगवान का नित्य चिंतन, भगवान को नमस्कार, भगवान को पूजा, भगवान के निराकार स्वरूप पर ध्यान, देवताओं का नित्य चिंतन, देवताओं को नमस्कार, देवताओं की पूजा, मानवता की सेवा मात्र द्वारा हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। तो कौन सा उत्तर, कौन सा विकल्प सही है बताइए?
सब सही है।
माफ़ कीजिए, किसने दिया हमें ये उत्तर? अजीता माता जी आपने दिया?
हाँ सब सही है।
सब सही है। अच्छा ऐसा थोड़ी कहते हैं भगवान चौतीसवें श्लोक में आप पढ़े। बताइए, भगवान ने कहा कहा ऐसा कि मानवता की सेवा मात्र द्वारा हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं?
माना सॉरी डी डी गलत है डी गलत है सॉरी डी गलत हाँ हम्म।
अच्छा ओके, डी गलत है, चलिए। और बताइए फिर एबीसी में से कौन सा सही है, आप कौन सा बताएँगी?
भगवान का नित्य चिंतन भगवान का नमस्कार और भगवान की पूजा।
पूजा।
हम्म तो ये हरीश प्रभु की आवाज़ थी।
हाँ जी हाँ जी।
हाँ तो हस्बैंड वाइफ ने मिलके दोनों ने टीम बना के एकदम सही उत्तर दे दिया। बहुत सुंदर।
सॉरी सॉरी अरे बाप रे बाप।
बहुत बढ़िया प्रभु जी। बहुत सुंदर। तो भगवान को प्राप्त करने की कौन सी विधि बताई गई है? भगवान बोलते हैं, मन मना भव मत भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु, मामे वैश्य युक्त एवं आत्मानम मत परायण। है कि मेरी पूजा करो, मेरे भक्त बनो, मुझे नमस्कार करो, और मैं तुम्हें निश्चित रूप से कहता हूँ कि ऐसा करने पर, पूर्ण रूप से मुझमें रत होने पर तुम मेरे पास पहुँच जाओगे। तो ये भगवान कह रहे हैं। देवी देवताओं की उपासना को तो वो बताते हैं कि वो अविधि पूर्वक है, है? और उसका फल जो है वो टेम्परेरी होता है। जब फल समाप्त हो जाते हैं तो पुनः मृत्यु लोक में जीव को गिरना पड़ता है। तो देवताओं की पूजा और भगवान की पूजा समान नहीं है। ना ही मानवता की सेवा, केवल मानवता की सेवा करने से हम भगवान की प्राप्ति कर सकते हैं। तो इसका अर्थ ये नहीं है कि मानवता की सेवा जो है वो गलत है या मानवता की सेवा हमको करनी नहीं चाहिए, सिर्फ़ भगवान की ही सेवा में लगे रहना चाहिए। तो भगवान की सेवा को या मानवता की सेवा को भगवत भगवत मैं बनाना चाहिए, भगवान की सेवा के रूप में उसको करना चाहिए। ये आज हम अगले अपने अंतिम सत्र में इस बात पर चर्चा विस्तार से करेंगे। पर इसका सही उत्तर आपने बिल्कुल सही दिया। इसका सही उत्तर है भगवान का नित्य चिंतन, भगवान को नमस्कार, भगवान की पूजा। और जब हम कक्षा में आपके साथ ये सब चर्चा कर रहे थे तो हमने बताया था कि ये जो श्लोक है चौतीसवां श्लोक ये वास्तव में हाँ ये गीता का सार है, है?
वो गीता का सार है।
और हमने आपको बताया था कि समस्त वैदिक साहित्य का सार क्या है? गीता। गीता का सार क्या है? गीता के सार में बीच के जो छह अध्याय आते हैं वो छह अध्याय भगवत गीता का सार है। उन छह अध्यायों में भी कौन सा अध्याय जो है वो प्रमुख है? वो है नवा अध्याय। उस नवे उस नवे अध्याय में भी कौन सा श्लोक जो है वो सबसे प्रमुख है?
नौवा अध्याय।
वो है भगवत गीता का ये चौतीसवां श्लोक।
चौतीस। चौतीस वर्ष।
इसमें भगवान ने बताया है कि मुझ तक तुम कैसे पहुँच सकते हो। मुझे पहुँचने के लिए भगवान ने अपना नित्य चिंतन, उनको हम नमस्कार करें, उनकी हम पूजा करें तो ऐसा करने पर हम भगवान तक पहुँच सकते हैं। भगवान ने यहाँ प्रॉमिस किया है। माँ में वैश्यस्य युक्त एवं आत्मानम मत परायण। भगवान के विभिन्न, भगवान विभिन्न गुणों के रचयिता। हाँ ये निम्नलिखित वाक्यों में जो भी कथन सही है, उनका चुनाव करें। ज्ञान का अर्थ है आत्मा तथा भौतिक पदार्थ के अंतर को जानना।
छः
क्षमा का अर्थ है सहिष्णु होना, अन्यों के छोटे छोटे अपराधों को क्षमा कर देना।
नौ
सत्य का अर्थ है तथ्यों को सही रूप से अन्यों के लाभ के लिए प्रस्तुत करना। चौथा, तुष्टि का अर्थ है जो भी भगवान की कृपा से प्राप्त हो जाए उसमें संतोष करना।
दो तीन
और ई, अहिंसा का अर्थ है वे कार्य जिनसे अन्यों की आध्यात्मिक प्रगति हो। तो बताइए इसमें कौन से कथन सही है? पाँच कथन है कौन कौन से एक से अधिक कथन सही हो सकते हैं इसमें? तो कौन से कथन सही है?
एक तीन
चलिए पूर्णिमा माता जी आप बताना चाहेंगी?
हाँ पहले चार ए बी सी डी सही है।
आठ
कौन से माता जी
A B C D.
पहले वाले चार।
पहले चार हैं। अच्छा ई अच्छा ई गलत है आपके अनुसार।
ए बी मुझे अहिंसा का मतलब होता है दूसरों को नहीं मारना उससे किसी की आध्यात्मिक प्रगति होती है नहीं पता।
तोरी लाया?
हाँ देखिए वही देखिए यदि आप भगवान यदि आप प्रभुपाद जी का यहाँ पर तात्पर्य पढ़ेंगी तो आप प्रभुपाद जी का तात्पर्य है पाँचवें श्लोक का तो उस तात्पर्य में प्रभुपाद जी वास्तव में अहिंसा का अर्थ बताते हैं कि हमारा अन्य के प्रति व्यवहार ऐसा होना चाहिए कि उस उस व्यक्ति की उसमें आध्यात्मिक प्रगति हो।
हाँ? अच्छा। खोल दे।
है? यदि हम किसी व्यक्ति के प्रति शारीरिक रूप से हिंसा करते हैं या हम किसी व्यक्ति के प्रति मानसिक रूप से हिंसा करते हैं तो हम वास्तव में उसकी आध्यात्मिक प्रगति को बाधित करते हैं। हम उसके मन की शांति को भंग करते हैं, उसके शरीर की शांति को भंग करते हैं तो ऐसे में उसकी आध्यात्मिक प्रगति जो है वो बाधित होती है। तो वास्तव में अहिंसा का अर्थ वे कार्य हैं, प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि जिनसे अन्यों की आध्यात्मिक प्रगति हो। तो अहिंसा पाँचों
तो इस हिसाब से पाँचों है।
पाँचों सही है।
हाँ जी, इसमें पाँचों विकल्प जो हैं वो सही हैं। तो सही उत्तर ए बी सी डी और ई। बहुत सुंदर।
सत्रहवां श्लोक, सत्रहवां प्रश्न देखते हैं। चतुश्लोकी गीता के चार श्लोकों को सरल शब्दों में समझाएँ। हाँ ये प्रश्न जो है वो देखते हैं कौन हमें अच्छा उत्तर देने वाले हैं। चलिए हम निर्मला माता जी को अवसर देते हैं।
प्रभु जी
बताइए माता जी
पहले मैं ये सोलवे का क्लियर करना चाहूँगी। इसमें आपने ये ए सही बताया है तो इसमें तो आपने पहले लिखवाया था ज्ञान का अर्थ है आत्मा और शरीर के अंतर को जानना।
बताइए। हाँ जी। हाँ तो भौतिक पदार्थ हो गया ना जी शरीर।
शरीर को पदार्थ बोल देंगे।
शरीर पाँच तत्वों का बना है, मिट्टी का ही तो बना है। जल, अग्नि, पृथ्वी, वायु, आकाश।
अच्छा।
जब कोई व्यक्ति, जब कोई व्यक्ति दिवंगत होता है तो शरीर तो यहीं छूट जाता है।
ठीक है।
लेकिन लेकिन व्यक्ति तो बना रहता है ना।
अच्छा जी।
आत्मा तो बनी रहती है।
ठीक है फिर तो हाँ फिर तो मेरा ये गलत हो गया ए मैंने गलत ए लिख दिया इसका।
हाँ कोई बात नहीं। आप यदि तात्पर्य पढ़ेंगी तो तात्पर्य में प्रभुपाद जी ने स्पष्ट रूप से लिखा है, वास्तव में ज्ञान का मतलब है शरीर और आत्मा का अंतर समझना।
ठीक। ठीक है। हम्म पहले मैंने ए लिखा भी है फिर काट दिया कि ये भौतिक पदार्थ तो यहाँ तो शरीर आएगा।
हाँ शरीर तो भौतिक हो गया ना जी, शरीर भौतिक ही तो है।
हाँ जी। ठीक है जी।
शरीर तो भौतिक है ना। जैसे प्रभुपाद जी उदाहरण देते हैं कार और ड्राइवर का।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जब कार का, किसी कार का एक्सीडेंट हो जाता है तो आप कार की चिंता करती हैं या ड्राइवर की चिंता करती हैं?
हाँ जी।
हम गाड़ी की चिंता तो नहीं करते ना, हम तो पहले ड्राइवर की चिंता करते हैं कि भाई ड्राइवर को तो कुछ नहीं हुआ, ड्राइवर तो बच गया, कोई बात नहीं, गाड़ी को कहीं नुकसान हो गया, खरोंच आ गई, टूट गई, तो उसे ठीक करा लेंगे, ड्राइवर को कुछ नहीं होना चाहिए, है ना?
हाँ जी। ठीक।
तो वही आत्मा जो है वो वास्तव में हमारा, हमारी पहचान है, हम आत्मा है, जीवात्मा है।
हाँ जी। हम्म,
लेकिन शरीर जो है वो भौतिक है। भौतिक कैसे? वो कैसे बना हुआ है? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश।
हाँ जी।
तो शरीर भौतिक है, आत्मा आध्यात्मिक है।
ठीक है जी।
चलिए,
हम्म।
चतुश्लोकी गीता आप ही को अवसर दे रहे हैं, निर्मला माता जी बताइए,
हाँ जी। हाँ।
बताइए माता जी।
इसका आंसर लिखा है मैंने, मुझे सर्व कारणम कारण, सर्व कारण कारणम जानने वाले ज्ञान से प्रकाशित होते हैं और मेरी प्रेमा भक्ति में तत्पर होते हैं।
हम्म। हम्म।
इसके संबंध में आपने तीन बातें बताई, पहला संबंध, दूसरा अभिधेय, तीसरा प्रयोजन।
बराबर।
मुझ में मन समाहित जीवन पूरी तरह मेरे लिए समर्पित, एक दूसरे से मेरे गुण प्रभाव आदि का वर्णन करते हैं और ज्ञान प्रदान करते हैं।
बराबर।
ये हमारा स्वर्णम कीर्तन करते हैं, परम संतोष का आनंद अनुभव करते हैं।
हम्म। हम्म।
इस तरह भजने वालों को भगवान बुद्धि योग देते हैं, जिससे उन्हें भगवान की प्राप्ति होती है।
बराबर।
ये हुआ अभिधेय।
ये है उनका भी
भगवान अपने भक्तों पर कृपा करके उनके अज्ञान जन्य अंधकार को ज्ञान रूपी दीपक के द्वारा नष्ट कर देते हैं। ये भी अभिधेय का उदाहरण है।
बहुत सुंदर। <clears throat> बहुत सुंदर।
फिर इसमें संबंध हमें भगवान से रखना है।
हम्म।
अभिधेय माना प्रेम पूर्वक भक्ति से संबंध बनाना है।
बराबर।
प्रयोजन माना भाव यानी प्रेम का।
प्रेम का, बहुत सुंदर। तो देखिए, बहुत अच्छा वर्णन किया निर्मला माता जी ने। मैंने भी इसका छोटा सा उत्तर दिया है। आ, मैं यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। भगवान, ये भगवान इन चार श्लोकों में सबसे पहले तो ये बताते हैं, अहम सर्वस्य प्रभवो। तो ये चार श्लोक जो है समस्त वैदिक साहित्य का सार प्रस्तुत कर रहे हैं। हम्म, श्री कृष्ण परम भगवान है, समस्त जगत के एकमात्र स्वामी है। तो ये हो गया कौन सा श्लोक? ये हो गया आठवां श्लोक, अहम सर्वस्य प्रभवो मत्ता सर्वम प्रवर्तते, कि मैं ही समस्त भौतिक और आध्यात्मिक जगतों का स्वामी हूँ। फिर जब हम ये जानने लगते हैं कि वास्तव में वो परम शक्ति कौन है, वो परम सत्य कौन है, तो ये जानकारी होने के बाद हम क्या करते हैं, हम भगवान की प्रेमा भक्ति में लगते हैं। तो ये जो ये है जानता है, वह भगवान की प्रेमा भक्ति में रत होता है। इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्वितः, भाव के साथ, प्रेम के साथ वो भगवान की भक्ति करता है। और फिर भगवान कहते हैं नवें श्लोक में, ऐसा कैसे करते हैं, वो भगवान की भक्ति में कैसे रत होते हैं, किस प्रकार से वो ये कार्य करते हैं, वो नवें श्लोक में बताया गया मच्चित्ता मदगत प्राणा बोधयन्तः परस्परम कथयन्तश्च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च। तो ऐसे भक्त सदैव भगवान की कथाएं एक दूसरे के साथ साझा करते हैं, हैं? जैसे हम अपनी कथाओं में, कक्षाओं में भगवान के बारे में एक दूसरे को बताने का प्रयास करते हैं। फिर ऐसा करने से क्या होता है, वे परम संतुष्ट होते हैं और आनंद प्राप्त करते हैं। फिर क्या होता है, और ऐसे लोग जब वो भगवान की भक्ति में लगते हैं तो भगवान भी चुपचाप नहीं बैठे रहते हैं, भगवान भी उस भक्त की भीतर से सहायता करते हैं। और वो कैसे सहायता प्रदान करते हैं, भगवान भीतर से भक्त की सहायता प्रदान करते हैं, भक्त को बुद्धि प्रदान करके। भगवान भीतर से उसको बुद्धि देते हैं कि तुम अब ऐसे करो, तुम अब वैसे करो। इस प्रकार से वो भक्त की सहायता करते हैं जिससे वो जो भक्त है वो भगवान तक पहुंच सके। और भीतर से भगवान जो है ज्ञान का दीप जलाकर उसके हृदय में अंधकार को दूर करते हैं। तो ये देखिए कि यहाँ पर प्रयोजन भी, यहाँ पर हमें भगवान से संबंध पता लगा। भगवान कौन है? भगवान समस्त जगत के स्वामी हैं, यानी कि हमारे भी स्वामी हैं। तो ये तो संबंध हो गया है। और फिर हम भगवान को प्राप्त करने के लिए जो कार्य करते हैं वो हो गया हमारा आ, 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 वो हो गया हमारा प्रयोजन कि हम भक्ति करते हैं, एक दूसरे को भगवान की कथाएं बताते हैं। और फिर अभिधेय मतलब माफ़ कीजिए, अभिधेय हो गया भक्ति और प्रयोजन हमारा हो गया और ऐसा करने पर हम भगवान के प्रति अपना प्रेम का संबंध स्थापित करते हैं। तो ये सब बातें जो हैं कि परम पुरुष कौन है, परम शक्ति कौन है, उस परम शक्ति को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होगा और परम शक्ति को प्राप्त करने के बाद उसका परिणाम क्या होगा, ये सब बातें जो हैं इन चार श्लोकों में बताई गई हैं और ये जो वैष्णव आचार्य हैं उसको भगवत गीता का सार बताते हैं। चतुश्लोकी गीता को भगवत गीता का सार इन चार श्लोकों पर यहाँ प्रस्तुत किया गया है। चलिए, अर्जुन की प्रतिक्रिया। हम्म, श्री कृष्ण को सुनने के बाद अर्जुन की प्रतिक्रिया को अपने शब्दों में समझाएँ। अर्जुन की प्रतिक्रिया का क्या महत्व है? तो दो प्रश्न है इसमें। अर्जुन की प्रतिक्रिया क्या थी वो अपने शब्दों में समझाएँ और उस प्रतिक्रिया का महत्व वास्तव में क्या है उसको समझाएँ। तो हम किसको अवसर देना चाहेंगे? कोई अन्य भक्त भी बताना चाहेंगे इस प्रश्न का उत्तर? ये थोड़ा सरल प्रश्न नहीं है। चलिए राकेश प्रभु जी ने हाथ उठाया अपना। राकेश प्रभु जी आप बताइए।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी बताइए।
प्रभु जी चार श्लोक सुनने के बाद अर्जुन की जितनी शंकाएँ थी वो खत्म हो गई और उन्होंने कृष्ण को भगवान के रूप में स्वीकार कर लिया और उन्होंने तुरंत ही ये उद्घोष किया कि आप ही परम ब्रह्म हैं, अर्थात कृष्ण भगवान हैं, परम आश्रय हैं, परम पवित्र हैं, परम सत्य हैं, परम पुरुष हैं, शाश्वत हैं, दिव्य हैं, अजम हैं और विभू हैं, यानी सर्वोच्च हैं।
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, उत्तम, बहुत सुंदर, हम्म
अच्छा, इनकी प्रतिक्रिया का महत्व यह है कि मनुष्य को श्री कृष्ण को भगवान जानकर निरंतर उनका ध्यान करते हुए उनसे दिव्य संबंध स्थापित करना चाहिए।
बहुत सुंदर।
साथ ही यहाँ पर अर्जुन कृष्ण की कृपा से ही अपने विचार व्यक्त करते हैं।
जी,
यह परंपरा प्रणाली कहलाती है, अर्थात गुरु परंपरा को मानना।
बहुत सुंदर, हम्म बहुत सुंदर।
ये इनका महत्व है।
आपने बड़ा अच्छा उत्तर दिया। देखिए मैंने बिल्कुल, मैंने भी इसी तरीके से उत्तर दिया है और उसमें दो तीन चीजों पर मैंने थोड़ा बल दिया है जिस पर मैं आप सभी भक्तों का ध्यान दिलाना चाहूँगा। तो मैंने आ, सबसे पहले तो लिखा है कि अर्जुन की प्रतिक्रिया क्या होती है, वे ही भगवान के शब्दों का अनुमोदन करते हैं। अनुमोदन मतलब एक्सेप्ट करते हैं, उसको सेकंड करते हैं। तो अभी तक जो वो भगवान से सुनते आए हैं उनको रिपीट करते हैं और वही बातें दोहराते हैं। फिर अनेक उपाधियों से वे उनको संबोधित करते हैं, जैसा कि आपने अभी बताया, परम ब्रह्म, परम धाम, परम पवित्र, पुरुष, शाश्वत, दिव्य, आदि देव, है, अजन्मा, विभू, अनेक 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 उपाधियों से वो भगवान को संबोधित करते हैं। तो यही सब बातें भगवान श्री कृष्ण ने पहले भी अपने बारे में यहाँ पर बोलना आरंभ किया था कि वे कौन हैं, उन्हीं बातों को वो अर्जुन पुनः दोहराते हैं।
फिर भगवान कहते हैं, फिर हमने यहाँ पर दो तीन चीजों पर थोड़ा बल दिया है अपने उत्तर में। परम ब्रह्म, तो ये जो परम ब्रह्म शब्द है, वेदांत सूत्र में एक सूत्र आता है अहम ब्रह्मास्मि। तो कई बार जो दूसरे दर्शन के व्यक्त करने वाले लोग हैं, विशेष रूप से मायावादी दर्शन को जो व्यक्त करते हैं, वे लोग बोलते हैं इस सूत्र का आधार लेते हुए कि यहाँ लिखा है अहम ब्रह्म आस्मि। तो अहम ब्रह्मास्मि का मतलब मैं ब्रह्म हूँ है और भगवान भी ब्रह्म है, तो मैं भी भगवान जैसा ही हूँ या मैं भी भगवान बन जाऊंगा। तो इसका ये अर्थ जो है वो एक त्रुटिपूर्ण दृष्टिकोण ले लेता है इस सूत्र का अर्थ। लेकिन यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण अपने बारे में, या ये कहिए कि अर्जुन भगवान श्री कृष्ण के बारे में केवल ब्रह्म शब्द का उपयोग नहीं करते हैं। वो भगवान श्री कृष्ण के बारे में क्या शब्द का उपयोग करते हैं? परम ब्रह्म। कि आप ब्रह्म ही नहीं, आप तो परम ब्रह्म हैं। और परम ब्रह्म होने के नाते भगवान श्री कृष्ण जो हैं, जो जीवात्माएं हैं, वो भी ब्रह्म हैं, वो भी आध्यात्मिक हैं, लेकिन परम ब्रह्म जो है वो ब्रह्म से अलग हैं। वो क्वालिटी में, गुणों में तो एक समान है, लेकिन क्वांटिटी में, हम्म, मात्रा में, मात्रा में बहुत भारी अंतर है। तो यहाँ परम ब्रह्म शब्द का एक विशेष महत्व है जो हमें जानना चाहिए। फिर दूसरा, वे कहते हैं कि भगवान पुरुष हैं और भगवान शाश्वत हैं। तो यहाँ पर मायावाद दर्शन का एक बार फिर से खंडन होता है। वो कैसे? क्योंकि मायावाद दर्शन में ये व्याख्या है कि वास्तव में जो परम सत्य है वो निराकार है, वो एक बहुत विशाल एक आध्यात्मिक ज्योति है जिसे वो आ, आ, परम सत्य कहते हैं। वास्तव में हर वस्तु जो है वो वहीं से आई है। लेकिन यहाँ पर अर्जुन ऐसा नहीं बोल रहे हैं। अर्जुन भगवान को कोई आध्यात्मिक ज्योति के रूप से नहीं संबोधित कर रहे हैं। अर्जुन भगवान के लिए कह रहे हैं कि आप पुरुष हैं और आप शाश्वत हैं। शाश्वत मतलब आप हमेशा ही पुरुष रहते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कभी ज्योति बन जाते हैं और ज्योति जो है वो एक पुरुष का रूप लेती है, ऐसा नहीं है। तो यहाँ शाश्वत और पुरुष ये दोनों शब्द भगवान के लिए एक साथ वो उपयोग कर रहे हैं। इसका अर्थ यह है कि भगवान एक व्यक्ति हैं, वे शाश्वत हैं, वे कोई निराकार ज्योति नहीं है जो किसी व्यक्ति का स्वरूप ले लेती है, जैसा कि कुछ संप्रदायों के या कुछ आध्यात्मिक मतों के लोग जो हैं वो ऐसा मानते हैं भगवान के बारे में। तो ये दो बातें जो हैं इनमें हम ध्यान देना चाहिए हमें। और फिर भगवान कहते हैं मैं विभू हूँ। भगवान विभू मतलब बहुत महान है, बहुत बड़े हैं, बहुत विशाल हैं, और जीवात्माएं जो हैं वो छोटी हैं, बहुत अणु हैं, छोटी छोटी जीवात्माएं हैं, आध्यात्मिक कण हैं।
और फिर अर्जुन की प्रतिक्रिया यहाँ पर महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि अर्जुन भगवत गीता के एकमात्र छात्र हैं और छात्र होने के नाते उन्होंने जब बीच में वो अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं, जो भी वो भगवान श्री कृष्ण से सीख रहे हैं और भगवान श्री कृष्ण उनकी प्रतिक्रिया को स्वीकार करते हैं, तो हम आगे भगवत गीता में कहीं नहीं देखते हैं कि भगवान अर्जुन को कहते हैं कि जो तुमने प्रतिक्रिया व्यक्त की वो सही नहीं थी, उसमें ये गलती थी, उसमें वो त्रुटि थी, ऐसा कहीं नहीं है। तो अर्थात इसका ये हुआ कि अर्जुन ने जिस प्रकार से अपनी प्रतिक्रिया भगवान के सामने व्यक्त करी, भगवान ने उसका अनुमोदन किया, भगवान ने उसे स्वीकार किया, उसमें कहीं कोई उन्होंने त्रुटि या दोष नहीं निकाला। तो जिस प्रकार से अर्जुन भगवत गीता को समझ रहे हैं, उसी प्रकार से हम भी चूंकि भगवत गीता के छात्र हैं, हमें भी भगवत गीता को वैसे ही समझना यहाँ पर चाहिए और इसी प्रकार को उसके संदेश को स्वीकार करना चाहिए। तो ये इन दोनों प्रश्नों का हम उत्तर इस प्रकार से कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं हम 19वें प्रश्न पे। विभूति योग की विशेषताएं। विभूति योग से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से सही कथनों का चुनाव करें। <clears throat> संसार की विलक्षणताओं द्वारा आकर्षित होने पर हमें श्री कृष्ण का स्मरण हो। भगवान की विभूतियों और भगवान में कोई अंतर नहीं है। भगवान द्वारा अपनी विभूतियों का बखान भगवान के अहंकार का प्रतीक है। भगवान दैत्यों में प्रहलाद हैं। और पांचवा, भगवान यज्ञों में अश्वमेध यज्ञ हैं। इनमें से एक से अधिक कथन सही हो सकते हैं, तो कौन-कौन से कथन सही हैं वो आप हमें बताइए। कौन बताना चाहेंगे? देखते हैं किन किन ने प्रश्न हाथ उठाया है। चलिए निर्मला माता जी और शिखा माता जी, शिखा माता जी को अवसर देते हैं एक बार। माता जी बताइए।
हाँ प्रभु जी, एक तो जैसे संसार की विलक्षण विलक्षणताओं द्वारा आकर्षित होने पर हमें श्री कृष्ण का स्मरण हो।
हम्म, बहुत सुंदर, ठीक है, मान लिया आपकी बात।
और दूसरा बी पॉइंट हमें गलत लग रहा है कि भगवान की विभूतियों और भगवान में कोई अंतर नहीं, क्योंकि विभूति तो एक अंश मात्र है भगवान
हाँ ठीक है, हाँ अंश मात्र है, बिल्कुल ठीक, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा।
ना। और भगवान द्वारा अपनी विभूतियों का जो बखान है वो अहंकार का प्रतीक नहीं है।
ओके,
भगवान तो हमें ज्ञान दे रहे हैं इस चीज का कि ये विभूति द्वारा हमें समझा रहे हैं।
बहुत सुंदर। वो तो सिर्फ एक फैक्ट बता रहे हैं,
और दैत्यों में भगवान
समझा रहे हैं।
भगवान
प्रहलाद हैं और भगवान यज्ञों में अश्वमेध यज्ञ हैं।
हम्म,
ये दोनों पॉइंट सही हैं।
भगवान यज्ञों में अश्वमेध यज्ञ सही है।
जी मैंने तो
अच्छा, ए आपका ठीक है आपके अनुसार, उसके बाद डी आपका ठीक है आपके अनुसार, और ई आपका आपके अनुसार ठीक है।
जी जी हाँ जी।
हाँ।
अच्छा ठीक है, तो इसमें कोई, कोई भक्त जो है विभिन्न मत रखते हैं?
राकेश प्रभु जी आप बताइए शिखा माता जी ने जो उत्तर दिया उनमें आप उससे आप कोई भिन्न रखते हैं आपका मत कोई भिन्न है?
प्रभु जी यज्ञों में समस्त यज्ञों में पवित्र नाम का कीर्तन और जप ये यज्ञ है।
हाँ यही एक मैं बात आपको पकड़ना चाह रहा था। भगवान ने बोला है यज्ञ नाम जप यज्ञ अस्मि। यज्ञ नाम और ये मेरे ख्याल कौन सा श्लोक है?
हम्म।
यज्ञ नाम जप यज्ञ अस्मि। श्लोक संख्या मुझे ढूंढना पड़ेगा पर यदि आप देखेंगे तो यज्ञों में भगवान अपने आप को जप यज्ञ बताते हैं अश्वमेध यज्ञ अश्वमेध यज्ञ नहीं बताते हैं है ना?
हाँ। जप ये हाँ। ये ये गलत है इसमें।
हाँ जी तो भगवान यज्ञों में अश्व अश्वमेध यज्ञ ये वाला जो विकल्प है ये गलत है। और सही उसका उत्तर है भगवान हाँ ये पच्चीसवां श्लोक है दसवें अध्याय का पच्चीसवां श्लोक।
जी जी।
यज्ञ नाम जप यज्ञ अस्मि आप देखेंगे तो इसका मतलब क्या है कि जो यज्ञ है उनमें भगवान के नामों का जप वो सर्वश्रेष्ठ यज्ञ है।
हम्म, यज्ञ है।
तो हम जैसे हम अपनी कक्षाओं का आरंभ क्या करते हैं हम हम अपनी कक्षाओं का आरंभ इसी सर्वश्रेष्ठ यज्ञ से हम अपनी कक्षा का आरंभ करते हैं।
जी।
भगवान के नामों का इक्कीस बार उच्चारण करते हैं। और आप सभी लोगों से भी हम आ, हमेशा यही प्रार्थना करते हैं कि आप भी भगवान के पवित्र नामों का जप जो है अपने दैनिक जीवन में जो भी आपकी पूजा साधना आप करते हैं उसमें भगवान के पवित्र नामों का जो यज्ञ है उसको आप जोड़ें है, उसको उसको आप अपने क्योंकि भगवान स्वयं बताते हैं कि ये ये जो यज्ञ है वो सर्वश्रेष्ठ। तो अन्य अन्य विकल्पों का आपने बहुत अच्छा उत्तर दिया बहुत आपने अच्छे से ये सब चीज़ें बताई बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए अब हम अपने अंतिम आ, अंतिम जो ए और डी तो इसमें ए और डी दोनों विकल्प सही हैं बाकी विकल्प गलत हैं। चलिए सही विकल्प चुने। तो प्रकाशों में बताएँ कोई भी बोले।
सूर्य।
प्रकाशों में सूर्य देखते हैं बहुत सुंदर। इंद्रियों में और बाप रे।
मन।
हम्म, मन।
रुद्रों में
शंकर।
शंकर।
शंकर
शंकर। जलाशयों में
सागर।
सागर।
सागर
सागर। देवर्षियों में
नारद।
नारद।
नारद
नारद।
भारत।
मनुष्यों में मनुष्यों में
राजा
राजा।
राजा।
अर्जुन।
ऋतुओं में
बसंत।
वसंत।
संत।
वसंत। पांडवों में
अर्जुन।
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 चलिए तो आपको कम से कम आठ विभूतियाँ तो पता लग गई कि कौन कौन सी हैं। बाकी भगवान ने सत्तर विभूतियाँ बताई हैं।
हाँ जी।
सही कथन चुने, इनमें से सही कथन चुने। भगवान के बिना कोई चर तथा अचर प्राणी नहीं रह सकता है। भगवान की विभूतियाँ अनंत हैं। संपूर्ण ऐश्वर्य, सौंदर्य इत्यादि भगवान के तेज का अंश मात्र हैं। सभी विकल्प सही हैं। बताइए।
सभी विकल्प सही है।
डी सभी सही।
सभी विकल्प
सभी विकल्प सही हैं। तो ये तो आसान सा हमने आपको एंड में कि अंत भला तो सब भला।
है? इसलिए सही उत्तर सभी विकल्प सही हैं।
सही विकल्प।
तो बहुत सुंदर, आपने बड़े मन से और बड़े भावना से, भाव से अब भाग लिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम आते हैं अपने इस आज के सत्र के दूसरे चरण पर। तो ये 9.2 तो नहीं है श्लोक स्मरण, इसे ठीक कर लेता हूँ। ये है हमारा 10.41, 10.41। हाँ जी, तो ये देखते हैं। तो ये श्लोक है, आप में से कौन भक्त जो है वो इसका उच्चारण करना चाहेंगे? <clears throat> थोड़ा सा कठिन है पढ़ना संस्कृत, कौन करना चाहेंगे? चलिए निर्मला माता जी आप बताइए।
प्रभु जी संस्कृत पढ़नी नहीं आती इतनी।
अच्छा, नहीं आपने हाथ उठाया तो इसलिए मैंने आपसे पूछा। अगर आप आ,
नहीं, मैंने तो हिंदी में याद किया था इसका भावार्थ,
अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, आप वो लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं।
वो आपने लिख ही दिया।
तो चलिए फिर आप अगर नहीं प्रयास करना चाहेंगी तो मैं किसी अन्य भक्त को बोलता हूँ।
हाँ जी,
राकेश प्रभु आप बोलना चाहेंगे?
हाँ जी।
जी प्रभु जी।
बताइए।
यत् यत् विभूति मत्सत्वं श्रीमद् ऊर्जितमेव वा तत्तद एव अवगच्छ त्वं मम तेजो अंश संभवम्।
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आपने उच्चारण किया। अन्य कोई भक्त करना चाहेंगे? कठिन है?
Shall I, Prabhu?
हाँ बताइए प्रभु जी, जीवन प्रभु आप करिए।
Shall I try?
हाँ बिल्कुल,
Yeah. यत्यत् विभूतिमत्सत्त्वं श्रीमत् ऊर्जितमेव वा तत्तत् एव अवगच्छ त्वं मम तेजो अंश संभवम्।
बहुत सुंदर प्रभु जी, वेरी नाइस। तो ये जो श्लोक है ये दसवें अध्याय का बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है और इसमें भगवान श्री कृष्ण ये बता रहे हैं कि यद यद विभूति मत सत्वम, जो भी विभूतियां, जो भी ऐश्वर्य सौंदर्य, श्रीमद ऊर्जितम एव वा, जो भी तेजस्वियां, तेजस्वी वस्तु आप अपने चारों तरफ देखते हैं, तत्तदेवा गच्छत्वम, हाँ, तत्तद एवाव गच्छत्वम, और तुम ये जान लो हे अर्जुन कि ये मेरे तेज का अंश का केवल एक अंश मात्र है। मम तेजो अंश संभवम, हाँ, केवल मेरे तेज के एक अंश से ये सब संभव होता है, ये सब उद्भूत होता है। तो ये जो श्लोक है, जब हम इसे याद करते हैं तो हमें हमेशा इस बात का स्मरण रहता है कि वास्तव में भगवान का जो तेज है, भगवान की जो विलक्षणता है, वो अभूतपूर्व है और उन्होंने पूरी ये जो भौतिक सृष्टि है अपने तेज के केवल एक अंश मात्र से इस सब भौतिक जगत को उन्होंने धारण कर रखा है। तो इससे भगवान की महानता, भगवान का जो ऐश्वर्य है, वो वास्तव में सही मायने में हम समझ पाते हैं। तो ये श्लोक इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है।
मैं देख रहा हूँ कि ऑलरेडी छह बजकर अट्ठारह मिनट हो चुके हैं और कक्षा का जो अंतिम चरण है जो गीता के ज्ञान का व्यवहारिक प्रयोग, इसको हम अपनी चर्चा को फिर हम अपनी अगली कक्षा में वहाँ से आरंभ करेंगे और फिर हम अपना ग्यारहवां अध्याय वहाँ से चालू करेंगे। तो आज की कक्षा में हम यहीं तक रखते हैं, अन्यथा कक्षा थोड़ा लंबा हो जाएगी, क्योंकि इसको समझाने के लिए थोड़ा सा समय मुझे लेना पड़ेगा, कम से कम पंद्रह बीस मिनट तो लगेंगे। तो हम इतना समय अभी नहीं देते हैं और अगली कक्षा में अगले बुधवार को हम व्यवहारिक प्रयोग से आरंभ करेंगे और फिर वहाँ से अपना ग्यारहवां अध्याय पुनः आगे बढ़ाएँगे। तो इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आपने बहुत मन से और बहुत भक्ति से, प्रेम से आज की कक्षा में भाग लिया और बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है आपको इसका लाभ हुआ होगा। धन्यवाद।
हरे कृष्णा प्रभु।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु।
हरे कृष्णा
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
Thank you.
Hare Krishna Prabhu ji Hare Krishna
Hare Krishna Prabhu ji.
Hare Krishna सबको हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा करतार प्रभु जी।
Thank you.
Hare Krishna Prabhu ji.
Hare Krishna sir.
Hare Krishna Gopal मामा जी।
नमस्कार।
हरे कृष्णा शिवन प्रभु जी। हरे कृष्णा प्रभु
हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
चले जी।